हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये thermodynamics का एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है जिसमें Molar Specific Heat पूछी गई है आपसे। तो इस क्वेश्चन को करने के बाद में आप किसी भी प्रोसेस के, के लिए Molar Specific Heat निकालने में कैपेबल हो पाएंगे। देखो, when heat Q is supplied to one mole of a monoatomic gas undergoing a thermodynamic change, then the work done by the gas is Q by 3. इस क्वेश्चन के थ्रू हम इस कंसेप्ट को भी समझेंगे कि हमने एक सिस्टम है उसको Q हीट दी और जो गैस ने जो Work किया वो है Q by 3. तो Molar Specific, Specific Heat आपसे पूछी गई है of the gas for the process. देखो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगा कि Molar Specific Heat किसी भी प्रोसेस के लिए कैसे निकाली जाती है, इसका कौन सा फॉर्मूला होता है। Molar Specific Heat का मतलब होता है कि heat required to raise temperature of 1 mole gas by 1 degree Celsius. इसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, this is delta Q upon, sorry, C से रिप्रेजेंट करते हैं, this is delta Q upon mu delta T. Delta T है टेम्परेचर में राइज, म्यू है गैस की क्वांटिटी मोल्स में, और ये डेल्टा क्यू। जो हीट का फॉर्मूला बनता है वो बनता है म्यू सी डेल्टा टी। ये आपको सी निकालना होता है। अगर आपका प्रोसेस आइसोबारिक है, आइसोबारिक मतलब ऐसा प्रोसेस जिसमें प्रेशर कांस्टेंट रहे, तो उसको सी पी से रिप्रेजेंट करते हैं और म्यू सी पी डेल्टा टी लिखते हैं। और अगर आइसोकोरिक है आपका प्रोसेस तो हम लोग इसको सी वी से रिप्रेजेंट करते हैं। बट एक जनरल प्रोसेस अगर आपको लिया जाता है तो उसका सी दिया जाता है C V plus R upon one minus X से। यहाँ पे एक्स क्या होता है, जो भी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है वो पी वी की power X is equal to constant है, तो जो वी की जो पावर होती है एक्स वो यहाँ पर लिख दी जाती है। तो C is equal to C V plus R upon one minus X. तो इस क्वेश्चन में अगर आपको Molar Specific Heat पूछी है तो आपको C V plus R upon one minus X करना होगा। सी वी तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ बिकॉज जो मेरे को गैस दे रखी है वो monoatomic gas है और monoatomic gas का सी वी मैं जानता हूँ। Monoatomic gas का सी वी होता है three R by two, okay, ये मोनो का होता है। चलो बताओ डाई एटॉमिक का कितना होता है? बिल्कुल सही, फाइव आर बाई टू। एक्चुअली किसी भी गैस का जो सी वी होता है ना वो होता है F by two into R, जहाँ पे एफ होती है उसकी degree of freedom. Monoatomic gas की डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 होती है तो थ्री आर बाई टू, और डायटोमिक गैस की डिग्री ऑफ फ्रीडम 5 होती है तो फाइव आर बाई टू पर लोग लगा देते हैं। तो चलो सी वी तो मुझे इस क्वेश्चन में डायरेक्ट पता है, मुझे R upon one minus X की वैल्यू पूछनी है, ये वैल्यू निकालनी है। देखो यार, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का बहुत बढ़िया तरीका ये है कि आपको पहले एक चीज़ पता होनी चाहिए कि यार ये फॉर्मूला आखिर है क्या, है ना, कहाँ से आया ये। तो एक काम करते हैं, देखो तीन चीज़ें होती हैं फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में।
कि किसी भी सिस्टम को जो अपन लोग हीट सप्लाई करते हैं उसका कुछ हिस्सा वर्क डन में कंज्यूम हो जाता है और कुछ हिस्सा इंटरनल एनर्जी बढ़ाता है। तो heat supplied is equals to change in internal energy plus work done या work done plus change in internal energy, कुछ भी लिख दीजिए। तो जो हीट सप्लाइड होती है किसी भी सिस्टम को वो होती है mu C delta T. C यहाँ पे Molar Specific Heat होती है उस प्रोसेस का, ये वर्क डन होता है and this is delta U. Delta U जो होता है वो हमेशा F by two mu R delta T लिखा जाता है। इसमें F by two into R जो होता है ये सी वी कहलाता है। U C delta T equals to delta W plus mu C V delta T, ऐसे हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं, है ना, प्लॉट को। अब देखिए जैसे आ, मैंने ये जो फॉर्मूला लिखा सी का, वो क्या था, C V plus R upon one minus X. अगर मैं दोनों तरफ इस इक्वेशन को म्यू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, इधर भी म्यू से, इधर भी म्यू से, इधर भी म्यू से, और दोनों तरफ मैं डेल्टा टी से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। अब देखो ये क्या क्या चीज़ बन गई, ये क्या बन गया, डेल्टा क्यू बन गया, ये वो बन गया कि जी कितना मैंने हीट सप्लाई किया। U C V delta T ये क्या होता है, हमेशा इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज हुआ, और ये वाली टर्म अपने आप क्या बन गई, वर्क डन बन गई। ओके, तो कोई भी प्रोसेस है जो पीवी की पावर एक्स को फॉलो करता है तो उसके लिए वर्क का फॉर्मूला होता है mu R to delta T upon one minus X. तो ठीक है, अब मुझे इस क्वेश्चन में ये दिया हुआ है, ये जो मेरे को क्वेश्चन दिया हुआ है, अब यहाँ से मैं अपनी एक एक क्वांटिटी का पता करता हूँ कि जो मैंने सिस्टम को हीट सप्लाई करी है वो कितनी है, डेल्टा वो क्यू है, और जो वर्क डन हुआ है वो क्यू बाई थ्री है। ठीक है, अब इन चीज़ों को मैं लिखता हूँ यहाँ पे, जो मैंने हीट सप्लाई करी सिस्टम को वो कितनी करी है, क्यू करी है, और जो वर्क डन हुआ है वो कितना हुआ है, क्यू बाई थ्री हुआ है। तो यहाँ से मेरे को डेल्टा यू मिल जाएगा, डेल्टा यू बराबर हो गया Q minus Q by three, मतलब two Q by three. Okay, तो ये जो डेल्टा यू है इसकी वैल्यू है टू क्यू बाई थ्री, ये जो डेल्टा यू है टू क्यू बाई थ्री, और ये वाला जो है इसकी वैल्यू है क्यू बाई थ्री। तो mu C V delta T की वैल्यू है two Q by three and mu R upon one minus X into delta T की वैल्यू है क्यू बाई थ्री। चलिए बस अब अपन लोग लगभग लगभग हमारे आंसर की तरफ पहुंचने वाले हैं। इनको डिवाइड कर दिया मैंने, म्यू से म्यू, डेल्टा टी से डेल्टा टी कट गया एंड क्यू बाई थ्री से क्यू बाई थ्री कट गया। आर सी वी बराबर हो गया two into R upon one minus X, R upon one minus X की वैल्यू हो गई सी वी अपॉन टू।
ओके, अब मुझे इस प्रोसेस में बताना था कि Molar Specific Heat कितना है। फॉर्मूला बताया मैंने आपको, C V plus R upon one minus X. C V को तो सी वी रहने दो और R upon one minus X की वैल्यू कितनी निकाली मैंने, सी वी अपॉन टू। इन दोनों को जब आप जोड़ोगे तो कितना आएगा, three by two of C V. And जो सी वी है, ये जो सी वी आपको दिखाई दे रहा है, ये सी वी एक्चुअली इसकी वैल्यू monoatomic gas के लिए मैंने आपको बताया थ्री आर बाई टू होती है। ये हो गया आपका नाइन आर बाई फोर। यही Molar Specific Heat निकल कर आई। So the correct answer of this question is nine R by four. This is the correct answer of this question. I think आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिला होगा नाइन आर बाई फोर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लिए हुए हैं, मैंने आपको एक एक चीज़ समझाई है इसमें। कोई भी दिक्कत हो तो उसको वापस रिपीट करके देखो। एंड डेफिनेटली, uh, एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। Thank you so much and God bless you. खूब मेहनत करो, मैं भी तुम्हारे साथ कर रहा हूँ।